हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि वेटिंग लिस्ट के अंदर जो GNWL होता है इसका मतलब क्या होता है, और यदि आपका जो टिकट है उसके अंदर GNWL लिखा हुआ है इसका मतलब आपका जो टिकट है वो कब तक कंफर्म हो सकता है। साथियों, आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे एक टिकट है जिसमें यहाँ पे वेटिंग लिस्ट में मिला हुआ है और यहाँ पे आर एल डब्ल्यू एल लिखा है, ठीक है। आर एल डब्ल्यू एल बावन लिखा है और आर एल डब्ल्यू एल सैंतीस लिखा है। दोस्तों, मैं आर एल डब्ल्यू एल का मतलब बाद में समझाऊंगा, सबसे पहले मैं आपको GNWL का मतलब समझा देता हूं। जैसे कि दोस्तों आपका यहाँ पे मान लीजिए लिखा हुआ है GNWL बावन और GNWL सैंतीस, इसका मतलब क्या होता है। दोस्तों, यदि आपके टिकट के अंदर GNWL बावन लिखा हुआ है, मैं एज ए एग्जांपल आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे बावन की जगह पे कुछ भी हो सकता है, सत्तर अस्सी नब्बे कुछ भी लिखा रह सकता है। तो मान लीजिए कि GNWL बावन लिखा है, इसका मतलब ये है दोस्तों कि टोटल आपके स्टेशन से बावन टिकट जो है वो यहाँ पे वेटिंग में है, ठीक है। कितने टिकट वेटिंग में है? बावन टिकट वेटिंग में है। वहीं दोस्तों यहाँ इसके आगे यदि आपका लिखा रहता है GNWL, as a example मैं आप, आपको बता रहा हूँ सैंतीस, ठीक है। तो GNWL सैंतीस लिखा रहता है, इसका मतलब ये है दोस्तों कि वेटिंग में से आपका नंबर कितना है तो सैंतीसवां है, ठीक है, सैंतीसवां। तो दोस्तों टोटल आपके स्टेशन से कितना वेटिंग है तो बावन है, उसमें से आपका वेटिंग कितना है सैंतीस। अब देखिए दोस्तों, यदि आप बावन में से सैंतीस को घटाते हैं तो कितना आ जाता है, बारह में से सात को घटाएंगे तो पाँच आ जाएगा। वहीं दोस्तों चार में से तीन को घटाएंगे तो एक आ जाएगा, ठीक है। मतलब यहाँ पे आपका पंद्रह बज रहा है। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि बावन वेटिंग टिकट में से पंद्रह टिकट कंफर्म हो चुके हैं और अभी भी सैंतीस टिकट ऐसे हैं जो जिन्हें कंफर्म होना बाकी है, ठीक है। इसका मतलब आप समझ में, आपको समझ में आ गया होगा। मैं एक बार फिर से आपको समझा देता हूँ कि आपके वे आपका जो स्टेशन है दोस्तों वहाँ से टोटल बावन टिकट ऐसे हैं जो कि वेटिंग में मिले थे, ठीक है। उनमें से यहाँ पे पंद्रह टिकट ऐसे हैं जो कंफर्म हो चुके हैं, अभी भी सैंतीस टिकट ऐसे बचे हुए हैं जिनको कंफर्म होना बाकी है, ठीक है। इसका मतलब ये होता है। उसके बाद दोस्तों अब ये सैंतीस टिकट कंफर्म कब हो सकते हैं? देखिए आपका जो नंबर है वो सैंतीसवां है, ठीक है। अब ये सवाल उठता है कि आपका टिकट कंफर्म कब हो सकता है। आपका टिकट कंफर्म तभी होगा जब ये छत्तीस जो वेटिंग वाले कैंडिडेट हैं वो अपना टिकट को कैंसिल कर देते हैं, तब जा कर के आप, आपका टिकट यहाँ पे कंफर्म हो सकता है। ये पहला उपाय है, ठीक है। दूसरा उपाय ये है दोस्तों कि जो ऑलरेडी जिनको कंफर्म टिकट मिला हुआ है, ऑलरेडी जिनको कंफर्म टिकट मिला हुआ है, यदि उनमें से छत्तीस व्यक्ति जो है वो अपना टिकट को कैंसिल कर देते हैं, तब जा कर के आपको जो है वो कंफर्म टिकट मिल सकता है, ठीक है। मैं इसको फिर से एक बार आपको समझा देता हूँ। देखिए आपका जो वेटिंग लिस्ट है वो सैंतीस है, यदि आपके पहले के छत्तीस कैंडिडेट जो वेटिंग में है वो अपना टिकट को कैंसिल कर दें, तब जा कर के आपको यहाँ पे कंफर्म टिकट मिल सकता है, ये पहला पहलू है। जबकि दूसरा पहलू ये है कि जिनको ऑलरेडी कंफर्म टिकट मिला हुआ है उनमें से यदि 36 व्यक्ति अपना टिकट को कैंसिल कर देते हैं तब जा कर के आपका टिकट कंफर्म हो सकता है, ठीक है। तो ये बातें महत्वपूर्ण थी दोस्तों। उसके बाद चलिए मैं आपको GNWL का मतलब ही भी समझा देता हूँ। स्क्रीन के ऊपर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे मैंने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करके रखा है और यहाँ पे मैंने GNWL का मतलब आपको दिखाने के लिए सर्च किया है। देखिए यहाँ पे लिखा है, इसका अर्थ होता है, यानी GNWL का अर्थ होता है जनरल वेटिंग लिस्ट। जब कोई ट्रेन के रूट के सबसे पहले स्टेशन से यात्रा करता है और उसकी टिकट कंफर्म नहीं होती है तो ऐसी स्थिति में टिकट जनरल वेटिंग लिस्ट में चला जाता है। इस लिस्ट में टिकट कंफर्म होने की काफ़ी संभावनाएं होती है, ठीक है। तो देखिए कोई ट्रेन जो है जहां से खुलती है, मान लीजिए एक ट्रेन का मैं आपको एग्जांपल देता हूं, ट्रेन का नाम है कोलकाता अहमदाबाद एक्सप्रेस, ठीक है। अब ये ट्रेन जो है वो कोलकाता से शुरू होती है और कहाँ जाती है, अहमदाबाद जाती है। यदि आपने टिकट को बुक करवाया है कोलकाता से, ठीक है, तो ऐसी स्थिति में यदि आपको वेटिंग मिलता है तो वहाँ पे GNWL लिखा रहता है। वहीं दोस्तों यदि कोलकाता और अहमदाबाद के बीच में कई सारे स्टेशन हैं, जैसे कि मान लीजिए कोलकाता और अहमदाबाद के बीच में कोई स्टेशन आप ले लेते हैं, जैसे कोडरमा स्टेशन ले लेते हैं, ठीक है, और यदि वहाँ से आपको वेटिंग मिलता है तो वहाँ पे RLWL लिखा रहता है, ठीक है। यदि ट्रेन के जो शुरुआती स्टेशन है वहाँ से बुक करेंगे तो आपको GNWL लिखा मिल सकता है, यदि बीच में आप बुक करते हैं तो आपको RLWL लिखा मिल सकता है। तो उम्मीद करते हैं मैं आपको सारी बातों को समझा पाया हूँगा दोस्तों। अगर फिर भी कोई समस्या रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।